Welcome back to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं HARIYALI CHIKEN, जो बहुत ही इजी तरीके से हम बनाएँगे, बहुत कम इंग्रेडिएंट में बनाएँगे और बहुत ही हेल्दी बनके ये तैयार होगा। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। अब हम कुछ पेस्ट बनाएँगे। ये हमारे मिर्चें हैं, मिर्चा हमारा छोटा-छोटा सा है इसलिए हम थोड़ा ज़्यादा दिख रहा है। ये लहसुन का वाइट वाला पार्ट है और कुछ अदरक है, दो तीन इंच का टुकड़ा अदरक है, हरी धनिया है और ये हरा पार्ट लहसुन का है। इसका अलग पेस्ट बनाएँगे और अदरक लहसुन का अलग पेस्ट बनाएँगे। ये अदरक लहसुन और लहसुन का वाइट पार्ट का हमने पेस्ट बना लिया है, थोड़ा सा पानी डाल के। और ये हरी धनिया और लहसुन का हरा वाला पार्ट का है, इसका भी पेस्ट हमने बना लिया। दोनों अलग-अलग हम यूज़ करेंगे। अब हमारी कढ़ाई गर्म हो चुकी है, उसमें हम सौ एम एल के करीब हम मस्टर्ड ऑयल ऐड कर देंगे। अभी हमें घी भी ऐड करना है, आप चाहे घी में बनाइए चाहे किसी भी ऑयल में बना सकती हैं। बहुत फटाफट से ये HARIYALI CHIKEN बन के तैयार हो जाएगा। अब हम कुछ घी डाल दे रहे हैं। अब हमारे ऑयल गर्म हो चुके हैं, अब कुछ खड़े मसाले ऐड करेंगे। एक बड़ी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा, दो छोटी इलायची, एक तेज़पत्ते को हमने दो टुकड़ों में कट तोड़ के डाल दिया है, चार पाँच पीस लौंग। ये तीन बड़े साइज़ का प्याज है, एकदम बारीक से चॉपर में हमने चॉप किया है, चाहे तो आप पेस्ट भी बना सकते हैं। अब इसको लाइट पिंक हम कर लेंगे, ज़्यादा हम कलर नहीं देंगे। देखिए हल्का सा पिंकेज में हो गया है। अब ये हमारा चिकन है, ये वन के जी चिकन है। अच्छे से वॉश करके इसका सारा पानी हमने ड्राई कर दिया है। अब हम इसको ऐड कर देंगे। थोड़ा सा हम अपने चिकन का कलर चेंज करेंगे। चिकन का कलर थोड़ा चेंज हो गया है। ये लहसुन अदरक हरी मिर्ची का पेस्ट है, इसको हमने ऐड कर दिया है। अब इसको मिक्स कर लेंगे। ये इसी तरीके से इंग्रेडिएंट्स डालते डालते ही फटाफट से बनके तैयार हो जाएगा। देखिए हमारा पानी ड्राई हो चुका है। अदरक लहसुन मिर्ची के साथ भी हमने अच्छे से भून लिया है।
अब इसमें कुछ पाउडर मसाले, टू टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून ज़ीरे का पाउडर, हाफ़ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला पाउडर हमने ऐड करके अभी सबको मिक्स कर लेंगे। वन टीस्पून नमक है, नमक थोड़ा सा हमने ज़्यादा ही ऐड किया है। आप नमक अपने टेस्ट के हिसाब से थ्री टे, टेबल स्पून दही ये सब ऐड करके हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए अच्छे से सब कुछ मिक्स हो गया, एकदम भुन चुका है। अब ये लहसुन का हरा पार्ट और हरी धनिया का पेस्ट है, इससे हमारे चिकन में कलर आ जाएँगे। हम इसमें कोई कलर ऐड नहीं करेंगे। देखिए कितना फटाफट से HARIYALI CHIKEN बनके तैयार हो गया है। ये वन टीस्पून कसूरी मेथी हाथों से क्रश करके हमने ऐड कर दिया है। इसी तरीके से भूनते भूनते देखिए बनके तैयार हो गया है। सारे ऑयल ऊपर आ चुके हैं। थोड़ा सा हम पानी ऐड कर देंगे। अब आपको अपने हिसाब से पानी ऐड कर दीजिएगा। आपको ग्रेवी कितना खाना हो ठीक उसी हिसाब से आप पानी ऐड कर दीजिएगा। थोड़ी देर के लिए हमने ढक दिया है। नमक मिर्चा थोड़ा सा कम लगा है, इसी स्टेज पे आप भी अपना नमक मिर्चा टेस्ट करके डाल सकती हैं। हम दो हरी मिर्ची, तीन हरी मिर्ची को स्लिट करके ऐड कर दिया, नमक ऐड कर दिया। देखिए चिकन गल चुका है एकदम अच्छे से, अभी बन के तैयार हो चुका है। अब हम आपको सर्व करके दिखाएंगे। आप लोग हमें सपोर्ट करिए, हम आप लोगों के लिए इसी तरीके से इजी इजी रेसिपी लेके आते रहेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना मत भूलिएगा। आपने हमारे वीडियो को देखा, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।